हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है मेरे YouTube channel the Gyan seven में। आज की वीडियो में हम बताएंगे किन किन तरहों से पूरी दुनिया में गेम्स खेलकर पैसा कमाया जाता है और किस गेम कंपनी ने अब तक 40 बिलियन यूएस डॉलर्स कमाए और किस गेम की 500 मिलियन से भी ज़्यादा कॉपीज़ भी की हैं और पबजी की चाइना स्टोरी और इसकी अब तक की कमाई। 2018 में पूरी दुनिया में गेम्स खेलने वालों ने गेम्स परचेज कर कर और इनमें मिलने वाली पेड चीज़ों को लेने के लिए 135 बिलियन यूएस डॉलर्स खर्चे थे। ई स्पोर्ट्स और लाइव स्ट्रीमिंग इन दो तरहों से ग्लोबली गेम्स खेलकर पैसा कमाया जाता है। ई स्पोर्ट्स मतलब इलेक्ट्रॉनिक स्पोर्ट्स, जैसे कार्स में इलेक्ट्रिक कार्स होती हैं और उन्हें ई ड्राइव बोलते हैं, इसी तरह ई स्पोर्ट्स इलेक्ट्रॉनिक स्पोर्ट्स के लिए यूज़ किया जाता है। ई स्पोर्ट्स के पास प्रोफेशनल प्लेयर्स होते हैं और इनमें टीम्स पीसी सिस्टम्स पर गेम्स खेलती हैं और ई स्पोर्ट्स अपनी टीम्स को गेम खेलने के लिए सैलरी भी देते हैं या फिर प्राइज़ मनी का 15 टू 20 परसेंट दिया जाता है। इन प्लेयर्स की सैलरी 50,000 से three lakh twenty thousand US dollars तक होती है। 2018 में एक कंपटीशन में प्राइज़ मनी 25.5 मिलियन यूएस डॉलर्स थी, जिसमें फर्स्ट प्लेस पर 11.2 और सेकंड प्लेस पर 4 मिलियन का प्राइज़ मनी था। ई स्पोर्ट्स ने 2017 में 655 मिलियन यूएस डॉलर्स कमाए थे और 2018 में 900 मिलियन डॉलर्स कमाए थे, जिसमें से 353 मिलियंस स्पॉन्सरशिप से आए थे और 2021 में ये रेवेन्यू 1.6 बिलियन तक पहुंच सकता है। कुरोकी टाकोशोमी ये एक ई स्पोर्ट्स के प्लेयर हैं और इनकी उम्र 26 साल की है और इन्होंने अब तक गेम्स खेलकर 3 मिलियन यूएस डॉलर्स कमाए हैं और इसी तरह एक और प्लेयर ने 250,000 यूएस डॉलर्स भी कमाए हैं। अब लाइव स्ट्रीमिंग की बात करते हैं। लाइव स्ट्रीमिंग के लिए ट्विच और यूट्यूब एक सही प्लेटफॉर्म है और अक्टूबर 2018 में इस पर 850 मिलियन आवर्स का गेमिंग कंटेंट देखा गया था। इसमें सबसे ज़्यादा फोर्टनाइट को देखा गया था। Paid subscription, bits, donation, ads, sponsorship और मर्चेंडाइज, ये सभी ऑप्शंस हैं लाइव स्ट्रीमिंग में कमाने के।
निंजा एक टीम के प्रोफेशनल प्लेयर हैं जो हर रोज़ 12 घंटे तक खेलते हैं और ये फोर्टनाइट खेलते हैं और ये हर महीने 500,000 यूएस डॉलर्स कमाते हैं। और 2019 में गेम इंडस्ट्री ने 148 बिलियन यूएस डॉलर्स की कमाई की थी। चाइना ने पबजी की इन गेम परचेजेस को डीएक्टिवेट रखवाया था, जिससे टेंसेंट को चाइना से कुछ भी बेनिफिट नहीं था, क्योंकि चाइना को इस गेम में ऑब्जेक्शन थी कि इसमें लोगों को मारा जाता है। चाइना में हर रोज़ 70 मिलियन प्लेयर्स पबजी में एक्टिव होते हैं और पबजी मोनेटाइज ना होने की वजह से टेंसेंट को इसमें 1.5 बिलियन ईयरली का प्रॉफिट नहीं हो पा रहा था और इस गेम को इसी रीज़न से चाइना में बंद कर दिया गया था। बाद में टेंसेंट ने एक नई गेम लॉन्च की जो सिर्फ चाइना के लिए थी और इसका नाम था गेम फॉर पीस। इसमें चाइना एयरफोर्स टेररिज्म को ख़त्म करती है और ये चाइना के लिए काफ़ी प्राउड की फीलिंग की बात थी। अब टेंसेंट को चाइना में गेम्स के लिए अप्रूवल मिल गई थी। ये काफ़ी हद तक पबजी जैसी ही थी, पर इसमें जब प्लेयर को गोली लगती थी तो प्लेयर को मरते हुए नहीं दिखाया जाता था, बल्कि एक ग्रीन स्प्लैश होता दिखता था। प्लेयर्स को गिरने की जगह गुड बाय करते हुए दिखाया गया था। पबजी के लॉन्च के पहले हफ्ते में पबजी ने 11 मिलियन यूएस डॉलर की कमाई की थी और सिर्फ मई 2020 में 226 मिलियन यूएस डॉलर्स कमाए थे। रॉयल पास के इंट्रोड्यूस करने पर पबजी की कमाई तीन गुना बढ़ गई थी और सिर्फ रॉयल पास के लॉन्च होने वाले हफ्ते में ही 6.1 मिलियन यूएस डॉलर्स कमाए थे। सितंबर 2019 तक पबजी का रेवेन्यू 1 बिलियन के मार्क तक पहुंच चुका था। अब बात करते हैं टॉप मोस्ट रेवेन्यू जनरेटेड और टॉप फाइव डाउनलोडेड गेम्स की। डाउनलोड्स में सुपर मारियो ब्रॉस जिसकी 48 मिलियन कॉपीज़ डाउनलोड हुई हैं और इसके बाद पबजी जिसकी 60 मिलियन कॉपीज़ अभी तक बिकी हैं, जिसमें सिर्फ पीसी, PS4 और एक्सबॉक्स की बात करेंगे क्योंकि इसका मोबाइल वर्जन फ्री है।
वाई स्पॉट्स जिसकी 83 मिलियन यूनिट्स, GTA 5 जिसकी 130 मिलियन और माइनक्राफ्ट जिसकी 200 मिलियंस कॉपीज़ बिकी हैं। और नंबर एक पर जिसकी सबसे ज़्यादा कॉपीज़ बिकी हैं वो है टेट्रिस। इस गेम की अब तक 500 मिलियंस यूनिट्स निकली हैं। अब बात करते हैं top five revenue generated companies की। ई ए गेम्स जिसमें FIFA, Dead Space, Need for Speed ऐसी गेम्स हैं, इनका total revenue 4.5 billion US dollars है। इसके बाद निंटेंडो जिसमें मारियो, टेट्रिस जैसी गेम्स हैं, इनका रेवेन्यू 4.9 बिलियन यूएस डॉलर्स का है। इसके बाद एक्टिविजन ब्लिज़र्ड, इसमें Call of Duty, World of Warcraft, StarCraft जैसी गेम्स हैं और इनका टोटल रेवेन्यू 5.2 बिलियन यूएस डॉलर्स है। इसी कंपनी का एक और फैक्ट जो कि हम वीडियो के लास्ट में बताएंगे। इसके बाद सोनी कंप्यूटर्स एंटरटेनमेंट की बात करते हैं जिसमें प्लेस्टेशन के गेमिंग कंसोल्स हैं। इसका टोटल रेवेन्यू 20 बिलियन यूएस डॉलर्स का है। और नंबर एक पर आती है माइक्रोसॉफ्ट स्टूडियो जिसमें एक्सबॉक्स के गेमिंग कंसोल्स हैं और इसका टोटल रेवेन्यू है 40 बिलियन यूएस डॉलर्स। लास्ट में हम बात करते हैं एक्टिविजन ब्लिज़र्ड की, जिसने 5.9 बिलियन यूएस डॉलर में कैंडी क्रश गेम को एक्वायर किया और इसकी हर रोज़ की कमाई 3.5 मिलियन यूएस डॉलर्स है। वीडियो पूरी देखने के लिए धन्यवाद। आशा करते हैं आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए। Thanks, have a nice day.